सुप्रभात प्यारे बच्चों, यह पाठ अनौपचारिक पत्र कक्षा चौथी की हिंदी व्याकरण का है। यह पाठ आपको 9 अगस्त 2021 को भेजा जाएगा। यह आवाज़ रोमा रानी की है। प्यारे बच्चों, आज हम इस पाठ में अनौपचारिक पत्र के बारे में पढ़ेंगे। इसलिए सभी बच्चे अपने पास हिंदी की एक अभ्यास पुस्तिका भी रख लें, क्योंकि मैं आपको पाठ के बीच में कुछ कार्य लिखने के लिए भी दूँगी। बच्चों, अब मैं आपको अनौपचारिक पत्र के विषय में समझाऊँगी। यदि आप तैयार हैं तो मैं आपको अनौपचारिक पत्र के बारे में समझाने जा रही हूँ। सभी बच्चे इसे ध्यानपूर्वक सुनेंगे एवं समझेंगे। बच्चों, व्यवहारिक जीवन में लिखने की योग्यता का पहला महत्वपूर्ण उपयोग पत्र लेखन में ही होता है। पत्रों के द्वारा हम एक दूसरे तक संदेश पहुंचाते हैं। इनके द्वारा अपने मन के भाव और विचार, घर परिवार के समाचार आदि प्रकट किए जाते हैं। मित्रों, संबंधियों, संपादकों, सरकारी कर्मचारियों आदि को पत्र लिखे जाते हैं। पत्र लिखना एक कला है। इनके द्वारा व्यक्ति के ज्ञान और व्यक्तित्व का भी पता चलता है। बच्चों, पत्र दो प्रकार के होते हैं, औपचारिक पत्र एवं अनौपचारिक पत्र। औपचारिक पत्र। बच्चों, औपचारिक पत्र उन व्यक्तियों को लिखे जाते हैं जिनके साथ पारिवारिक संबंध नहीं होते। प्रार्थना पत्र, प्रधानाचार्य को पत्र, कार्यालय पत्र, संपादक को पत्र, व्यापार संबंधी पत्र आदि औपचारिक पत्र कहलाते हैं। अनौपचारिक पत्र अनौपचारिक पत्र उन व्यक्तियों को लिखे जाते हैं जिनके साथ हमारे व्यक्तिगत तथा पारिवारिक संबंध होते हैं। मित्रों तथा संबंधियों आदि को लिखे जाने वाले पत्र अनौपचारिक पत्र कहलाते हैं। बच्चों, मैंने आपको पत्र लेखन के बारे में समझा दिया है। अब मैं आपको इसके आधार पर कुछ प्रश्न दूँगी। अब आप यहाँ तीन मिनट का अंतराल लेंगे और इन प्रश्नों के उत्तर अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखेंगे। प्रश्न एक, पत्र कितने प्रकार के होते हैं? प्रश्न दो, विद्यालय में अवकाश लेने के लिए कौन सा पत्र लिखा जाता है? प्रश्न तीन, मित्रों और संबंधियों को कौन से पत्र लिखे जाते हैं? बच्चों, अब आपका अंतराल का समय समाप्त हो गया है। अब मैं आपको इन प्रश्नों के उत्तर बताऊँगी। उत्तर एक, पत्र दो प्रकार के होते हैं, औपचारिक पत्र एवं अनौपचारिक पत्र। उत्तर दो, औपचारिक पत्र। उत्तर तीन, अनौपचारिक पत्र। बच्चों, पत्र के पिछले पाठ में हमने औपचारिक पत्र लिखना सीखा था। आज हम अनौपचारिक पत्र लिखना सीखेंगे। अनौपचारिक पत्र का प्रारूप।
अनौपचारिक पत्र में सबसे पहले लिखने वाले का पता लिखा जाता है, जैसे मकान नंबर, सेक्टर और शहर का नाम, जैसे चंडीगढ़। इसके बाद दिनांक लिखा जाता है। प्रिय सखी या मित्र, सप्रेम नमस्ते। अनौपचारिक पत्र के पहले अनुच्छेद में कुशल क्षेम लिखा जाता है और दूसरे अनुच्छेद में जिस विषय पर पत्र लिखा जा रहा है उसके बारे में लिखा जाता है। अपने विषय की जानकारी देने के बाद पत्र की समाप्ति की जाती है। अंत में तुम्हारी सखी या मित्र लिखकर अपना नाम लिखा जाता है। बच्चों, अनौपचारिक पत्र लिखने से पहले इस प्रारूप को ध्यानपूर्वक पढ़ें एवं सुनें। बच्चों, अब मैं आपको गृह कार्य दूंगी, जिसे आप अपनी हिंदी व्याकरण की उत्तर पुस्तिका में करेंगे। गृह कार्य अपनी नई कक्षा का वर्णन करते हुए अपने दादाजी को पत्र लिखें। बच्चों, आप पत्र लिखने से पहले इसके प्रारूप को ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे। आपको इस पत्र की उत्तर पत्रिका वीरवार को भेजी जाएगी। धन्यवाद।